Hello everyone and a very warm welcome to Seekhsha. So guys, this is lecture number 18 for your industrial uh, relations का जो playlist है उसके अंदर। एंड इस पर्टिकुलर लेक्चर के अंदर मैं आपके साथ Gratuity Act के इंपॉर्टेंट MCQs डिस्कस करूंगा। लास्ट ईयर भी Gratuity Act में से क्वेश्चन आया था। तो टोटल मुझे आपके साथ अराउंड 10 टू 11 क्वेश्चंस इस एक्ट में से डिस्कस करने हैं और ये 10 से 11 क्वेश्चन डिस्कस होने के बाद इस लेक्चर में 5 करेंगे और 5 से 6 अगले लेक्चर के अंदर करेंगे। और ये 10 से 11 क्वेश्चंस कवर होने के बाद आपको Gratuity Act पढ़ने की जरूरत नहीं है, Gratuity Act की टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, इनसे बाहर नहीं आएगा, ये गारंटी है। तो Gratuity Act हमारा यहाँ पर दो लेक्चर्स के अंदर कवर हो जाएगा, लेक्चर नंबर 18 एंड लेक्चर नंबर 19। ये MCQs में करा रहा हूँ Gratuity Act, बाकी सारा जो भी एक्ट कराने होंगे वो थ्योरी में ही कराऊंगा। ये बेसिकली इसीलिए भी करा रहा हूँ क्योंकि ये जो क्वेश्चंस है ना Gratuity Act के, ये MCQ combo course के अंदर भी आपको मिलेंगे। तो बेसिकली MCQ combo course के ही MCQs हैं Gratuity Act के, जो Industrial Relation Labour Law का है, तो कि आपको एक आइडिया भी लग जाए कि बच्चे पूछ रहे हैं कि सर MCQ combo course में MCQs कितना उनमें मजा आएगा। अल्टीमेटली बेटा ये कोर्स तुम्हारी ये तीन कंपोनेंट में तुमको फिर आगे रखेगा, ये गारंटी है। ओके, 50% इस पे अभी ऑफ भी चल रहा है, upsc EPFO अगर आप कोड यूज करते हैं, एंड इसके साथ आपको PDF फाइल्स की सब्सक्रिप्शन अलग से लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है, वो इसके अंदर इंक्लूडेड होगी जो भी सारे लेक्चर्स की PDF है। सो, सबसे पहले पहले क्वेश्चन पे आ जाओ। अच्छा, जितने भी पुराने एक्ट है ना उसके अंदर आप देखोगे कि बहुत सारी चीजें जो आपके नए चार कोड हैं वो सेम है, ठीक है, वो सिमिलर है पिछले एक्ट्स और कोड में, बट इसका मतलब ये नहीं है सब कुछ ही सेम है, तो इसलिए पढ़ना तो दोनों को पड़ेगा एक बार। Payment of Gratuity Act is applicable to establishments employing dash और मोर पीपल, कि भैया ये जो Gratuity Act के जो प्रोविजंस हैं ये किन एस्टैब्लिशमेंट्स के ऊपर लागू होंगे जहां पर कितने से ज्यादा एम्प्लॉइज हैं, 10, 20, 30, 50। सो यहां पर आपका करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए 10, ठीक है, जहां पर भी 10 या 10 से ज्यादा एम्प्लॉइज हैं वहां पर आपका पेमेंट ऑफ Gratuity के प्रोविजंस जो हैं वो अप्लाई होंगे। सो देखो, अगर फैक्ट्री की डेफिनेशन में आ गया कोई कि माइन की डेफिनेशन में oil field, plantation, port, railway, तो वहां पर तो ये अप्लाई होगा ही होगा। उसके अलावा कोई भी शॉप या कोई भी एस्टैब्लिशमेंट, ठीक है, जिसके अंदर 10 और मोर पर्सन्स आर एम्प्लॉयड और वर एम्प्लॉयड। अब देखो, जब हम बात करते हैं ना 10 और मोर पर्सन्स, तो इसका मतलब ये नहीं है कि मैं आज की डेट पे कंसीडर करूंगा, ठीक है, मैं पिछले 12 महीने देखता हूं, तो पिछले 12 महीने के अंदर अगर मेरे पास किसी भी टाइम पर 10 या 10 से ज्यादा एम्प्लॉइज थे तो मैं इस एक्ट की कवरेज के अंडर आ जाऊंगा, ठीक है। जरूरी नहीं है कि आज ही मेरे पास 10 या 10 से ज्यादा होने चाहिए, हो सकता है मेरे पास आज करंट डेट के अंदर 8 ही एम्प्लॉय हो, लेकिन आज से एक महीना पहले मेरे पास 15 एम्प्लॉय थे, मेरे पास 12 एम्प्लॉय थे, तो फिर मेरे ऊपर Gratuity Act ला, लागू होगा। पिछले 12 महीने देखे जाते हैं, प्रीसीडिंग 12 मंथ्स।
Next question, as per the Payment of Gratuity Act, which among the following is included into wages? Wages के अंदर इनमें से क्या इंक्लूड होता है? As per the uh, Gratuity Act, option A bonus, B overtime wages, C DA, D all of the above. Okay, so यहाँ पर आपका क्या आंसर होगा दोस्तों? आपका वेजेस के अंदर क्या इंक्लूड होता है? बेसिकली वेजेस क्या होते हैं? सैलरी होता है, ठीक है। वेजेस क्या होते हैं? सैलरी, जो आपको महीने के एंड में आपको आपकी सैलरी मिल रही है, ठीक है। तो वेजेस के अंदर सिर्फ और सिर्फ डीए जो है वो ऐड होगा, बोनस और overtime are not part of the wages. अब अगर आप कोड ऑन वेजेस देखते हो ना 2019 वाला, तो 2019 वाला कोड ऑन वेजेस क्या कहता है कि वेजेस में क्या क्या आ जाएगा? एक तो आ जाता है बेसिक पे, दूसरा आ जाता है आपका डियरनेस अलाउंस, और तीसरा उसके अंदर एक मेंशन्ड है जिसको हम बोलते हैं retaining allowance. Retaining allowance basically क्या होता है? फॉर एग्जाम्पल आपके यहाँ पर कोई इंप्लॉय बहुत टाइम से काम कर रहा है, वो उसको सारा काम आता है, ट्रेंड है, आपका कॉम्पिटिटर उसको बुला लेता है कि भैया तू आकर के हमारे पास काम कर ले, हम तेरे को सैलरी ज्यादा देंगे, ठीक है। तो आप इसलिए आप नहीं चाहते कि आपका वो एम्प्लॉय जाए, क्योंकि उसकी जगह आपको दूसरा लाना पड़ेगा, उसको ट्रेन करना पड़ेगा, उसको काम सिखाना पड़ेगा, सब कुछ करना पड़ेगा। तो आप इसी को बोलते हो कि भाई तू ऐसा है, तू जॉब छोड़ करके मत जा, हम तेरी सैलरी बढ़ा देते हैं, ठीक है। तो एक तरीके से आप रिटेन करना चाहते हो ताकि कॉम्पिटिटर आपके एम्प्लॉय को ना ले जाए। ओके, सो ये कोड ऑन वेजेस की बात हो गई। अब ग्रेचुटी क्या कह रहा है कि वेजेस जो होंगी उसके अंदर DA is a component. DA basically क्या होता है? इन्फ्लेशन से डील करने के लिए होता है ना डीए। तो आपका डियरनेस अलाउंस क्या होता है? जो आपका इन्फ्लेशन से डील करता है। ओके, जो महँगाई बढ़ रही है, महँगाई के देखते हुए जो सैलरी की एक तरह से एडजस्टमेंट हो जाती है। ओके, सो अगर आप यहां पर अब डेफिनेशन देखते हो, let me just erase this ink, तो wages means all emoluments which are earned by an employee while on duty और ऑन लीव, जो पेड लीव होती है, okay, of his employment, and which are paid और are payable to him in cash and includes dearness allowance, ठीक है, डियरनेस अलाउंस इसके अंदर आ गया, but bonus, commission, house rent allowance, overtime wages या कोई और अलाउंस जो है वो वेजेस का पार्ट नहीं होगा। कोड ऑन वेजेस के अंदर भी सिर्फ तीन कंपोनेंट है जो वेजेस का पार्ट है, बेसिक पे, डीए और रिटेनिंग अलाउंस। उसके अलावा bonus, overtime wage, house rent allowance, commission, उसके अंदर भी वो सब not the part of wages है, ठीक है, क्योंकि यार वेजेस के अंदर अगर सब कुछ ऐड कर देंगे तो वेज ही बहुत ज्यादा हाई हो जाएगी, है ना, इसीलिए वेजेस में सिर्फ तीन कंपोनेंट रखे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री कहता है जी the employee working in a mine is under the continuous service. Continuous service का जो कंसेप्ट है ये आपके चार कोड्स के अंदर भी मेंशन्ड है, जो चार लेटेस्ट कोड्स हैं, और सेम डेफिनेशन है कंटिन्यूअस सर्विस की उनके अंदर भी, जो Gratuity Act के अंदर है। Continuous service basically continuous service for one year, यानी कि आप एक एस्टैब्लिशमेंट के अंदर, अगर मैं बोल रहा हूं कंटिन्यूअस सर्विस फॉर वन ईयर, तो ये कंसीडर किया जाएगा कि आप एक एस्टैब्लिशमेंट में पिछले एक साल से कंटिन्यूअसली लगे हुए हो, आपने उसको बीच में कभी नहीं छोड़ा, ठीक है। या कंटिन्यूअस सर्विस फॉर सिक्स मंथ्स कि आप छह महीने से कंटिन्यूअस सर्विस में हो। कंटिन्यूअस सर्विस कैलकुलेट की जाती है ये देखने के लिए कि एक पर्टिकुलर एम्प्लॉय एलिजिबल होता है बेनिफिट्स के लिए या नहीं होता। तो कंटिन्यूअस सर्विस की डेफिनेशन, अगर एक साल में कितने दिन काम करने पर हम ये बोलेंगे कि एक एम्प्लॉय कंटिन्यूअस सर्विस में है in case of a mine, जो माइन के अंडर, माइन के लिए दूसरा होगा और नॉन माइन केसेस में अलग होगा। तो माइन के केसेस में होता है दोस्तों ऑप्शन सी 190। तो अगर किसी एम्प्लॉय ने, किसी वर्कर ने 190 दिन पिछले 12 महीने के अंदर, यानी कि 365 में से 190 दिन अगर काम किया है माइन के अंदर, तो इट विल बी सेड कि that worker is under continuous service for 1 year of an employer. Okay, so ये आपकी कंटिन्यूअस सर्विस की डेफिनेशन होती है जब हम 1 ईयर की बात करते हैं। माइन के केस में 190 डेज होता है, ठीक है, या ऐसे एम्प्लॉइज जहां पर एम्प्लॉइज एक हफ्ते में 6 दिन से कम काम कर रहे हैं। कई ऑर्गेनाइजेशंस होती है ना जहां पर एम्प्लॉय का वर्किंग डे 4 दिन का होता है या 5 दिन का होता है, तो उस केस में 190 डेज। बाकी सारे केसेस में 240 डेज अगर आपने काम किया है तो यू विल बी सेड कि आपने कंटिन्यूअस सर्विस में हो एक साल के अंदर। डाउट जो भी इसके अंदर आता है वो अपने कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ लेना है, ठीक है। अब ये सिमिलर क्वेश्चन है, यहां पर कंटिन्यूअस सर्विस फॉर 6 मंथ है, जैसे वो पीछे जो था वो 1 ईयर था, उसमें 190 डेज माइन के केस में और 240 डेज अदर के केस में। अब अगर 6 मंथ का कंटिन्यूअस सर्विस कैलकुलेट करना है कि भाई पिछले 6 महीने, आप ये बोलोगे कि हाँ भाई ये 6 महीने से कंटिन्यूअस सर्विस में है एम्प्लॉयर के पास, तो उसके लिए कितना काम किया होना चाहिए उसने, 6 महीने कितने हो गए आपके 180 डेज हो गए ना अराउंड, तो यहां पर आपका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी 95 डेज। तो अगर continuous service for 6 months consider किया जाएगा तो 95 डेज काम किया होना चाहिए 180 डेज के अंदर, ठीक है। एंड बाकी के एस्टैब्लिशमेंट्स में it should be 120 days, mines के केस में 95 है एंड बाकी के केस में 120। तो आप देखो अगर 12 में 240 था, 6 में 120 हो गया, आधा हो गया, 12 में 190 था माइन के केस में 95 हो गया, आधा हो गया, तो वही वाला कंसेप्ट है। फाइनल क्वेश्चन इस लेक्चर का, gratuity is payable to employee if the service has been rendered for a continuous period of. अब देखो यहां पर ये भी पता चला ना कि कंटिन्यूअस पीरियड हम क्यों देख रहे हैं, क्योंकि ग्रेचुटी एक पर्टिकुलर टाइम तक अगर आपने एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर काम किया है ना, तभी आप ग्रेचुटी के लिए एलिजिबल होते हो, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप आज ऑर्गेनाइजेशन के अंदर गए और कल आप निकलो उस ऑर्गेनाइजेशन से और बोलो ला ग्रेचुटी। ग्रेचुटी बेसिकली होता क्या है, ग्रेचुटी एक अमाउंट होता है जो कंपनी आपको ऑफर करती है एज अ थैंक्स गिविंग कि भाई हाँ तूने अपना कंपनी में टाइम दिया, इस कंपनी को बिल्डअप करने में हेल्प किया, ये बेसिक फंडा होता है ग्रेचुटी का, ठीक है। आज मैं लगा कल को मैं निकल जाऊं, लाओ ग्रेचुटी दो, तो फिर तो कंपनी कहेगी अच्छा बेटा हम ही बेवकूफ है, है ना। तो ग्रेचुटी के लिए एलिजिबल होने के लिए एक एम्प्लॉय को कंटिन्यूअस सर्विस में होना पड़ता है कंपनी के एक पर्टिकुलर टाइम तक। कितने टाइम के लिए कंटिन्यूअस सर्विस रिक्वायर्ड है? आंसर है दोस्तों यहाँ पर आपका ऑप्शन सी 5 इयर्स। जो आपका लेटेस्ट कोड है कोड ऑन Social Security, उसके अंदर भी ग्रेचुटी के प्रोविजंस गिवन है और उसके अंदर भी 5 साल ही है, कोई चेंज नहीं हुआ है उसके अंदर। बट यहां पर एक चीज जो आपने ध्यान में रखनी है वो क्या है, ये 5 साल वाली लिमिट ना अप्लाई नहीं होगी अगर जो टर्मिनेशन हुई है एम्प्लॉयमेंट की वो डेथ की या डिसेबलमेंट की वजह से हुई है, ठीक है। डेथ हो गई अगर एम्प्लॉय की तो फिर आप ये थोड़ी कहोगे भाई 5 साल नहीं हुए थे, या डिसेबलमेंट हो गई जिसकी वजह से that person can not work, तो फिर उस केस में 5 साल वाला कंसीडर नहीं किया जाता। अब मैं आपको ना एक होमवर्क दूंगा इस क्वेश्चन के बाद, वो ये है, कोड ऑन Social Security के अंदर ना जो जर्नलिस्ट्स हैं उनके लिए कितना कंटिन्यूअस पीरियड रिक्वायर्ड है for becoming eligible for gratuity, ये आपको मेरे को बताना है। कोड ऑन Social Security के अंडर मेंशन्ड है, ठीक है, जो आपका 2020 वाला है, वो देख करके आपने मुझे बताना है कमेंट में। Okay, so these were the 5 questions, और इसी टाइप के क्वेश्चंस और इसी टाइप की explanation, to the point explanation आपके एमसीक्यू Courses के अंदर है। वो एमसीक्यू कोर्स आप ले लो, ठीक है, वो एमसीक्यू कोर्स आपको बहुत ज्यादा बेनिफिशियल रहेगा और उस एमसीक्यू कोर्स, कोर्स की कोई कीमत नहीं है। 300 रुपए का अगर वो कोर्स पड़ रहा है आपको, उसके अंदर आपको, अ, पीडीएफ फाइल्स सारे मिलेंगे जो भी यूट्यूब के अंदर लेक्चर्स हैं। So ultimately that is a game changer guys. Okay, so will see you in the next class guys. और इस लेक्चर का पीडीएफ तो आपको पता है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है पीडीएफ फाइल्स का। एंड कोई भी डाउट हो व्हाट्सएप, मेल, टेलीग्राम कुछ भी कर सकते हैं। एंड चैनल को शेयर और सब्सक्राइब जरूर करेंगे। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। All the best.